So hi guys welcome back to channel. तो आप में से काफी लोगों को पता होगा, मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो अपलोड करी थी जिसमें मैंने आपको top five control center themes के बारे में बताया था। बट इस वाली वीडियो में टॉप फाइव ऐसे थीम्स के बारे में बात करेंगे जिनमें यार कंट्रोल सेंटर डिफरेंट टाइप का देखने को मिल जाएगा। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करता है। एंड हाँ, बात करते हैं सबसे पहले हमारी फर्स्ट नंबर की थीम के बारे में। तो होम स्क्रीन का लुक आपको कुछ ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, नॉर्मल सा बैकग्राउंड देखने को मिल जाता है। बट क्लॉक विजिट की बात करें वो आपको फुल चेंज देखने को मिल जाती है। एंड आइकन्स में आपको ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं सबसे क्रिएटिव फीचर के बारे में, जो इसका कंट्रोल सेंटर जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने कंप्लीट यूआई चेंज देखने को मिल जाएगी। साथ ही इस वाली थीम को आप M I twelve, thirteen, fourteen तीनों में यूज कर सकते हो। कंप्लीट टॉगल्स आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिल जाएंगे। अगर आप डार्क मोड में यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो, या फिर लाइट मोड में भी आप यूज कर सकते हो। बट लॉक स्क्रीन की बात करें वो आपको फुल कस्टमाइज देखने को मिल जाती है। जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने कंप्लीट यूआई चेंज देखने को मिल जाती है। एंड कुछ आपको यहाँ पे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हो। एंड आपके सामने कंप्लीट डिजाइन चेंज देखने को मिलती है। बॉटम में आपको डिफरेंट टाइप के टॉगल्स देखने को मिलते हैं। तो बात करें इस थीम को आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो सिंपल आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च करना है B R S V twenty four, जो कि फोर्टी टू एम बी की थीम है। एंड यहाँ पे आपको लुक बहुत ही कमाल का देखने को मिलता है। तो बात करते हैं सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो आपको यहाँ पे होम स्क्रीन में डिफरेंट टाइप का लुक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको क्लॉक विजिट फुल चेंज देखने को मिलती है। साथ ही यहाँ पे आपको न्यू आइकन पैक भी देखने को मिल जाता है। एंड अब बात करते हैं कंट्रोल सेंटर के बारे में। तो जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने यार बहुत ही कमाल का व्यू देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप का कुछ समुराई वाला लोगो देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे आपको जो टोंगल्स देखने को मिलता है वो भी यार फुल चेंज हो जाता है। एंड जैसे आप इनको इंक्रीज करोगे आपके सामने कंप्लीट इफेक्ट चेंज देखने को मिल जाएगा। एंड ये वाली थीम भी आप ट्राई कर सकते हो, डार्क मोड में करना हो तो कर सकते हो या फिर लाइट मोड में भी आप इसको यूज कर सकते हो। अब बात करें इस थीम को आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो सिंपल आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च करना है B R S V twenty three. And ये जो भी आपको थीम्स बता रहा हूँ वो सेम क्रिएटर की है। एंड यहाँ पे आपको डिजाइन बहुत ही कमाल का देखने को मिल जाता है। थर्टी फाइव एम बी की आपको ये वाली थीम देखने को मिलती है, तो आप ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बात करते हैं हमारी थर्ड नंबर की थीम के बारे में। तो आपको बैकग्राउंड में ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। आपको यहाँ पे जो क्लॉक विजिट देखने को मिलती है वो फुल चेंज हो जाती है। एंड आइकन्स भी आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप के देखने को मिलते हैं। एंड कंट्रोल सेंटर की बात करें वो भी आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिल जाता है। बैकग्राउंड आपको यहाँ पे ट्रांसपेरेंट देखने को मिलता है, बट आपको यहाँ पे जो टोंगल्स देखने को मिलता है उनमें यार आपको डुअल कलर देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे आपको जो देखोगे वॉल्यूम बार में आपको येलो कलर देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे जो आपको टोंगल्स देखने को मिलता है उनमें ब्लू कलर देखने को मिलता है। एंड कंप्लीट आपके सामने यूआई चेंज देखने को मिल जाती है। नोटिफिकेशन सेंटर में आपको ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा, आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे व्यू देखने को मिलता है। बात कर लेते हैं लॉक स्क्रीन के बारे में। तो लॉक स्क्रीन को आप जैसे ओपन करोगे तो लॉक स्क्रीन में आपको एक डिफरेंट टाइप की क्लॉक विजिट देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे आपको कुछ बॉटम में डिफरेंट टाइप के टोंगल्स देखने को मिल जाते हैं। एंड आप उनको ट्राई कर लेना। बात कर लेते हैं इस थीम को डाउनलोड कैसे करना है। तो सिंपल आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च करना है B R S V twenty, जो कि फोर्टी फोर एम बी की थीम है। एंड ये वाली थीम भी आप ट्राई कर सकते हो। साथ ही अब बात करते हैं फोर्थ नंबर की थीम के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो क्लॉक विजिट देखने को मिलते हैं मेरे को यार बहुत ही कमाल की लगी। एंड यहाँ पे आपको जो एनिमेशन देखने को मिलता है वो भी इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे जो आपको आइकन्स देखने को मिलता है वो भी यार फुल चेंज हो जाता है। बट उससे भी क्रिएटिव फीचर आपको यहाँ पे कंट्रोल सेंटर का देखने को मिल जाता है। कंप्लीट आपके सामने यूआई चेंज देखने को मिल जाती है। आपको जो भी थीम्स बता रहा हूँ एक बार उनको आप ट्राई करना। अगर आपके सामने बूट एनिमेशन ओपन होती है तो मेरे को यार कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि यार मैं आपको यहाँ पे ट्राई करके नहीं बताने वाला।
एंड मैंने अभी ट्राई भी नहीं करा, ओनली यहाँ पे कंट्रोल सेंटर के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का व्यू देखने को मिल जाता है। नोटिफिकेशन सेंटर में आपको ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। एंड बात कर लेते हैं लॉक स्क्रीन के बारे में, तो लॉक स्क्रीन आपको पिछले वाली थीम के जैसे ही देखने को मिल जाती है। थोड़ा सा आपको यहाँ पे इफेक्ट चेंज देखने को मिल जाता है एंड बैकग्राउंड आपको यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करके दिया जाता है। एंड सेम आपको यहाँ पे टोंगल्स देखने को मिलता है। बात करें इस थीम को आपको डाउनलोड कैसे करना है, तो सिंपल आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च करना है B R S V twenty one, जो कि थर्टी सिक्स एम बी की थीम है। अब बात करते हैं लास्ट थीम के बारे में, तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे होम स्क्रीन डिजाइन देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आप जो भी थीम ट्राई करोगे उसमें आपको डिफरेंट टाइप की क्लॉक विजिट देखने को मिल जाती है एंड आइकन्स भी आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिलता है। एंड अब बात करते हैं कंट्रोल सेंटर के बारे में, तो यहाँ पे आपको कंट्रोल सेंटर पिछले वाली थीम के जैसे देखने को मिलता है, ज्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिलता, बट आपको यहाँ पे जो बैकग्राउंड है उसको चेंज करके दिया जाता है। एंड यहाँ पे जो टोंगल्स देखने को मिलता है उनमें यार कलर आपको चेंज करके दिया जाता है। लॉक स्क्रीन व्यू आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो क्लॉक विजिट देखने को मिलती है उसको थोड़ा चेंज करके दिया जाता है। एंड यहाँ पे आपको टेम्परेचर थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का देखने को मिलता है। तो अगर आपको ये वाली थीम ट्राई करना है तो आपको क्या करना है, सिंपल थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाला नेम सर्च करना है B R S V twenty twenty two. And यहाँ पे आप देख सकते हो पांचों थीम्स के नाम देखने को मिल जाते हैं, B R S V twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four तक आपको यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। एंड बहुत ही कमाल का मेरे को व्यू मिला। एंड इन थीम्स के ऊपर सबसे पहले हमारी वीडियो आ रही है, तो प्लीज यार एक वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।